अयोध्या में भगवान राम विराजमान हो गए हैं। 500 सालों के कटिन परिश्रम के बाद 22 जन्वरी को राम लला अयोधिया नगरी में विराजमान हो गए पूरे देश में हर घर दीप जलाए गए भगवान राम के आने की खुशी में पटाखे जलाए गए मिठाईयां बाटी गई पूरे देश में जगा जगा कीरतन और लंगरों का आयोजन भी किया गया ऐसे में नौईडा में भी राम के आने से जगा जगा पर अलग-अलग कारिक्रम रखे गए भगवान राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के आयोजन में राम लीला कमिटी के मेंबरों ने भी राम लीला मैदान में भवे कारिक्रम का आयोजन किया बैंड बाजे के साथ राम भक्तों ने जम कर खुशी मनाई बच्चों महिलाओं ने भी खुब उत्सा के साथ जैश्री राम के नारे लगाए गीत भी गाए गए बड़ी स्क्रीन लगाकर लोगों को आयोध्या से हो रही प्राण प्रतिष्ठा का सीधा प्रसारण लोगों को दिखाया गया राम जन्म भूमी आयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा महुतसफ का आयोजन किया गया इसे अतिहासिक और धार्मिक अफसर पर जेवर विधायक धीरेंद्र सिंग ने विधान सभा के विभिन छेत्रों में राम यात्रा आयोजन करवाया धीरेंद्र सिंग ने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर शेहर की साफ सिफाई रखने में सबसे बड़ा योगदान देने वाले लोगों को शॉल दे कर सम्मानित किया उन्होंने छेत्र के मंदिरों को चारो ओर से और गलियों को साफ रखा उनका योगदान सरानिय है उन्होंने कहा कि स्वच्चता ही सेवा है और रामराज की नीव है धिरेंद्र सिंग ने कहा कि राम नाम ही शक्ती है राम नाम ही शान्ती है राम नाम ही भक्ती है रात होते होते नॉडा के मंदिरों में भव्य रूप देखने को मिला, मंदिरों में हजारों की संख्या में भीर देखने को मिली, लोगों ने दीप के माध्यम से जैश्री राम की तस्वीर मनाई, मानो पूरा देश में दिवाली मनाई जा रही हो इस भव्य मौके को आपने कैसे सेलिब्रेट किया हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए फॉलो करें हमारा चैनल आजका नोईडा